भारत चीन सीमा विवाद पर army chief general Manoj Pande ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने साफ कहा कि चीन पर भरोसा नहीं किया जा सकता है। पूर्वी लद्दाख की मौजूदा स्थिति के बारे में सेना प्रमुख ने यह भी कहा कि वहां हालात स्थिर हैं, लेकिन अप्रत्याशित भी हैं।
Right. So in a single sentence, if I were to describe, I'll say the situation is stable but unpredictable.
ये सिर्फ बयान नहीं बल्कि एलएसी पर आर्मी चीफ का अलर्ट है और इस अलर्ट के मुताबिक समझ लीजिए पूर्वी लद्दाख में एलएसी पर कभी भी कुछ भी हो सकता है। सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे ने कहा कि वहां स्थिर स्थिति है लेकिन अप्रत्याशित। अप्रत्याशित यानी अगले पल क्या हो जाए इसके बारे में किसी को कुछ नहीं पता। दिल्ली में एक कार्यक्रम के दौरान जनरल पांडे ने कहा कि चीन के साथ अगली वार्ता का उन्हें इंतजार है। दोनों देशों के बीच गलवान के बाद से 16 बार सैन्य स्तर की बातचीत हो चुकी है। सेना प्रमुख ने यह भी कहा कि चीन के साथ टकराव के साथ।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरल के बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरका परस्तों की फ़िरका परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मॉब लिंचरों की मॉब लिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरल कैफ बहरहाल देश के बारे में भी आप लोगों को पता है, देश के बाहर के हालात का भी आप लोगों को पता है। लेकिन मैं आज चाइना और इंडिया की वो न्यूज़ दूंगा जो लद्दाख में बनी हुई है, जो कभी भी कुछ भी हो सकता है, क्योंकि इंडियन कमांडर्स भी किसी से पीछे नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी चाइना को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार ठहरे हैं। ये हो सकता है, ये कभी भी कुछ भी हो सकता है लद्दाख में, क्योंकि लद्दाख बाप की जागीर है समझ के चाइना खैर पहले से ही कहते हुए आ रहा था एक टाइम से कि हमारा हिस्सा है, हमारी उसमें आता, लेकिन कांग्रेस की सरकार रहते हुए इनकी औकात नहीं हुई, जिनके सही मायनों में दबोचा गया था, इनकी गर्दनों पर पाँव रखा गया था। लेकिन इन आठ नौ साल में ये लोग बढ़ते बढ़ते इतना बढ़ गए कि आधे से ज़्यादा लद्दाख को हासिल कर लिए। और हर दिन हमारे फौजी हलाक होते हैं, फौजी मरते हैं, फौजियों को ख़त्म किया जाता है, भला धोखे से ही सही, लेकिन ये काम अंजाम देते हैं ये मरदूदों की औलादें। ये चिंगा चा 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 करने वाले जो झुंगुरा और बिछुआ खाने वाले हैं, ये तो इन हराम के बच्चों का कोई भरोसा नहीं है। अभी इंडिया इसलिए तैयारी कर रहा है, इनके ऊपर जवाब देने के लिए, क्योंकि इक्यावन इस्लामी ममालिक इनके ऊपर पाबंदी आयद कर चुके हैं। इक्यावन ममालिक इनको बेंड कर चुके हैं, जो इनको बहुत बड़ा नुकसान है। चौ तरफ से प्रेशर है इनको। इनकी गंदी राजनीति और जो मुसलमानों के ऊपर ये लोग एक ज़माने से जो उधम मचाया था, जो अपनी गंदी सोच, गंदी जहनीत, गंदी चाल की वजह से सारी दुनिया में इनका पता चल गया। इसीलिए अब इनको, इनका वक्त आ गया, इनका घड़ा भर चुका है। हमारे इस्लामी ममालिक के इक्यावन ममालिक तो खुले अल्फाजों में कह दिए हैं, हर वो चीज़ से हम चाइना को ख़त्म करेंगे, चाइना को बर्बाद कर देंगे, चाइना को तहस नहस कर देंगे, चाइना को तारीख़ से मिटा देंगे। लेकिन मैं आप लोगों को ये बता दूं, ये कोई मामूली बात नहीं है, एक छोटा मोटा देश नहीं है वो, एक आधी दुनिया रखता है उन्हें उसकी आबादी के हिसाब से, और ताकत में भी बहुत आगे जा चुका है। जब ये लोग जब बना रहा था, उसने तैयार कर रहा था, जब अमेरिका के को भी सांप सुन गया था, और जब तो कुछ नहीं बोले ये लोग, जब खामोशी अख्तियार करे। लेकिन अब ऐसा वक्त आ गया था कि वो अमेरिका के ऊपर भी सीना तानने लगा और सुनाने लगा, इसकी औकात इसको दिखाने लगा, और दो दो हाथ करने के लिए भी इसने कई मर्तबा दिखा भी दिया, बता भी दिया। लेकिन जिस तरीके से इस्लामी ममालिक ने इसके ऊपर पाबंदी आयद की, ये बैकफुट पे आ गया। आते ही इसकी माशी हालात भी कमज़ोर होने लगे। यही करते हुए हमारे भारत की जो मिलिट्री है, हमारे कमांडर्स है, जिस तरीके से लद्दाख में ये लोग नाजायज़ और नजीज़ हरकतें जो चाइना ने की है, इसके ऊपर हमारे इस लेफ्टिनेंट कर्नल ने कहा कि चाइना के ऊपर भरोसा कभी नहीं कर सकते, चाइना के ऊपर भरोसा कभी नहीं कर सकते, क्योंकि वो एक हरामखोर है, वो एक पिग का गोश्त खाने वाले लोग हैं, वो झिंगूर बिच्छियाँ और बिल्लियाँ खाने वाले हैं। तो बहरहाल इनके ऊपर भरोसा नहीं किया जा सकता। और दूसरी तरफ सारे कमांडर्स और अपने साजो सामान के साथ तैयार ठहरे हैं सिग्नल की इंतज़ार में। जब सिग्नल दिया जाएगा उसके बाद सही काम बरपा होगा, क्योंकि इसने चाइना ने बहुत नुकसान पहुंचाया लद्दाख के मामले में, जो कि बर्दाश्त नहीं कर सकते। वक्त के रहते हुए अब इनको दिखाना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस वक्त चाइना दबाव में है। चाइना के ऊपर इस्लामी ममालिक के इक्यावन कंट्रियों ने जो पाबंदियाँ आयद की और जिस तरीके से उनके प्रोडक्ट को बंद किया गया और जो इनके ऊपर जो चल रहा है, इससे ये लोग बौखलाहट का शिकार हो गए क्योंकि सारी दुनिया में मालूम है आप लोगों को, जीसीसी एक ऐसा मुल्क है जो सबके पेटे भरते हैं, सबको तेल की ज़रूरत पड़ती और चाइना को भी तेल की ज़रूरत पड़ती है और वो ज़रूरत पूरी करता है सऊदी अरबिया। लेकिन एक हफ्ते से जिस वक्त पाबंदी आयद की गई, सऊदीया को भी खुले अल्फाजों में कह दिया गया कि बंद कर दो इसको देना, तो तेल देना सऊदीया भी बंद कर दिया। चौ तरफ से वही परेशान हाल है इस वक्त, बैकफुट पे आ चुका है उन्हें, लेकिन ये उसकी करनियों की सज़ा है उसको जो मिल रही है, क्योंकि उसने इतनी ज़्यादती की है कि मैं अल्फाजों में बयान नहीं कर सकता। रब रखा है, लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला को जो मंजूर है वही होगा, लेकिन चाइना के साथ तो ये होना तय था और बराबर हो रहा है, जो हो रहा है अच्छा हो रहा है। हमारे सबकी दुआएं भी है, क्योंकि जो मुसलमानों के साथ ज़्यादती की है इसने, अल्लाह कभी इसको माफ़ नहीं करेगा इंशाअल्लाह, नस्त नाबूद हो जाएगा। और दूसरी चीज़, जो हमारे जवानों को जो धोखे से मारा है इसने, इसका जवाब लेना है और हमारी मिलिट्री, हमारे जवान बराबर लेंगे और बहुत जल्द इसका जवाब दिया जाएगा। बहरहाल बहरकैफ मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, नमाज़ों की पाबंदी करो, मुनज़्ज़म रहो, मुत्तहिद रहो, अपनी सफ़ों में इत्तेहाद बरकरार रखो, नमाज़ों की पाबंदी करो, माँ बाप की खिदमत करो, बड़ों के अहकाम पे अमल करो, नमाज़ें मिस मत करो अल्लाह के वास्ते। अज़ां होते ही मसाजिद की तरफ चले जाओ, कुछ भी कामों पे रहो, कामों को लात मारो, कामों को छोड़ो, नमाज काम आने वाली है, तुम्हारी पहचान, तुम अगर से तुम मुसलमान है तो नमाज पढ़ो और अपनी औलादों को और अपने घरों में भी ये नसीहत करो कि नमाजें मिस मत करो, ना ड्रामे काम आने वाले, ना सीरियल नहीं काम आने वाले, सिर्फ नमाज काम आने वाली और अपने अमाल काम आने वाले, बात याद रखो। बहरल कैफ मुनज़्ज़म रहिए, मुत्तहिद रहिए, अपनी सफ़ों में इत्तेहाद बरकरार रखिए। अपने भाई को भी दुआ में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम।